नमस्कार दोस्तों, यदि आप TET का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, चाहे वो यूपी TET हो या फिर Ctet हो, तो आपको शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन अच्छे से करना होगा, क्योंकि यह सब्जेक्ट थोड़ा जटिल है, क्योंकि इसमें ज़्यादातर परिभाषाएँ और सिद्धांत ही पूछे जाते हैं। तो इसी क्रम में आज हमने लिया है अधिगम चैप्टर को, जो कि TET एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और इस चैप्टर से क्वेश्चन भी बहुत पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं अधिगम किसे कहते हैं, अधिगम का अर्थ क्या होता है और अधिगम की कौन-कौन सी परिभाषाएँ TET एग्जाम में पूछी जाती हैं, क्योंकि यह बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है और इसकी परिभाषा और सिद्धांत ही पूछे जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि अधिगम का अर्थ क्या होता है और इसकी क्या-क्या परिभाषाएँ इंपॉर्टेंट हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि अधिगम किसे कहते हैं। अधिगम का जो नॉर्मली बोलचाल की भाषा में अर्थ होता है होता है सीखना, जिसे हम लोग इंग्लिश में लर्निंग कहते हैं। तो जो अधिगम है ये एक मनोवैज्ञानिक शब्द है और जबका जबकि इसका जो नॉर्मली यूज में होता है हम लोग इसको सीखना कहते हैं, जिसे इंग्लिश में लर्निंग कहा जाता है। तो अधिगम या सीखना निरंतर रूप से चलने वाली एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है जो जन्म से प्रारंभ होती है और मृत्यु प्रयत्न तक चलती रहती है। यानी अधिगम जो होता है, सीखना किसी भी व्यक्ति में जन्म लेने से शुरू होता है। जन्म लेने के बाद जो बच्चा होता है वो धीरे-धीरे सीखना शुरू करता है और ये प्रोसेस चलती रहती है मृत्यु प्रयत्न तक। सीखने की गति में वातावरण के अनुरूप परिवर्तन होता रहता है, यानी कि जो सीखने की गति होती है इसमें जो मेन प्रभाव पड़ता है वो वातावरण का पड़ता है। और अधिगम का सामान्य अर्थ क्या होता है, एग्जाम में पूछा भी जाता है कई बार। अधिगम का जो सामान्य अर्थ होता है वो होता है सीखना या फिर व्यवहार में परिवर्तन, व्यवहार में आया परिवर्तन ही अधिगम कहलाता है। आगे हम लोग देखेंगे कि अधिगम को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं और ये TET के एग्जाम में ऑप्शन में भी दिए रहते हैं और इससे क्वेश्चन भी आता है। ये हमने जो यहाँ पे नौ कारक बताए हैं इनमें से आपको ऑप्शन में ज़रूर मिलेगा और एक क्वेश्चन आता ही आता है, तो इसको आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा। अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक यानी जो सीखना है इसकी जो गति होती है वो किन कारकों से प्रभावित होती है। तो सबसे पहले है पूर्व अधिगम। पूर्व अधिगम मतलब का आपका जो पूर्व नॉलेज है वो अगर कुछ आप नया सीख रहे हैं तो उसको प्रभावित करता है पूर्व अधिगम। दूसरा है विषय वस्तु का स्वरूप, यानी कि जिस टॉपिक को आप सीख रहे हैं उसका स्वरूप कैसा है, उसकी विषय वस्तु कैसी है, ये भी सीखने की गति को प्रभावित करती है। तीसरा है शारीरिक स्वास्थ्य और मानसिक स्वास्थ्य, यानी कि अगर आपका शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य अच्छा है तो आप किसी भी चीज़ को अच्छे से सीख सकते हैं, यानी आपका अधिगम जो होगा वो अच्छे से होगा। और चौथा है अधिगम या सीखने की इच्छा, ये मेन इम्पॉर्टेंट है ये, क्योंकि आपको जो है अगर सीखने की, की इच्छा होगी तभी आप किसी चीज़ को अच्छे से सीख सकते हैं। पांचवा है सीखने की विधि, सीखने की विधि वैसे नॉर्मली जो सबसे अच्छी मानी जाती है वो सरल से जटिल की ओर, यानी सरल से कठिन की ओर अगर आप सीखते हैं तो कोई भी वस्तु को या कोई भी प्रोसेस को आप अच्छे से सीख सकते हैं। तो सीखने की विधि भी जो अधिगम को प्रभावित करती है। और अगली है अभिप्रेरणा। अभिप्रेरणा का मतलब हुआ मोटिवेशन। अगर आपको मोटिवेशन है, आपको मोटिवेशन अच्छा मिला है तो किसी भी प्रोसेस को आप अच्छे से जल्दी से सीख सकते हैं, यानी अधिगम को प्रभावित करती है अभिप्रेरणा। नेक्स्ट है वातावरण, जो आपके एग्जाम में सबसे ज़्यादा आता है वो वातावरण और वंशानुक्रम ऑप्शन में मिलेगा कि अधिगम को प्रभावित करने वाले जो प्रमुख कारक हैं उनमें वातावरण और वंशानुक्रम प्रमुख है, तो इसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा। वातावरण का मतलब है कि जो आप आपके आसपास का एनवायरनमेंट है वो आपको अधिगम करने में प्रभावित करता है। अगर अच्छा एनवायरनमेंट है तो आप जल्दी से सीख जाएंगे, अगर एनवायरनमेंट आपके सीखने के प्रतिकूल है तो सीखने में बाधा उत्पन्न होती है। अगला है वंशानुक्रम। वंशानुक्रम का मतलब है कि आप जो है शारीरिक रूप से स्वस्थ हैं, आपका शारीरिक विकास समुचित तरीके से हुआ है तो आप जो है अधिगम को अच्छे यानी कि सीखना किसी भी प्रोसेस को अच्छे से जल्दी से सीख जाएंगे। और नेक्स्ट है थकान, यानी कि आपका अगर शारीरिक या मानसिक थकान है तो आप जो है आपकी सीखने की गति जो है ये प्रभावित होगी। यानी कि जो अधिगम है ये प्रभावित करने वाले जो कारक हैं, मेनली नौ दस कारक हैं, तो इनको आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। आगे हम लोग देखते हैं अधिगम की परिभाषाएं। और परिभाषा के पहले फ्रेंड्स हम बता दें कि अभी तक आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो आगे लेके आते रहेंगे। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं परिभाषा। परिभाषा भी आपके TET के एग्जाम में पूछी जाती है। सीधे सीधे परिभाषा देके पूछता है कि ये किसके अनुसार है, मतलब अगर क्वेश्चन आया हुआ है कि सीखना विकास की प्रक्रिया है, किस मनोवैज्ञानिक ने ऐसा कहा था, तो ऑप्शन में आपको चार मनोवैज्ञानिकों के नाम दिए रहेंगे, आपको उसमें से बताना रहेगा कि ये परिभाषा किसकी है। तो इसलिए जो है अधिगम की चार पांच परिभाषाएं जो प्रमुख हैं, जो हर साल लगभग एग्जाम में आती रहती हैं, तो इनको आप अच्छे से याद कर लीजिए। तीन चार बार आप अगर देखते हैं तो ये अच्छे से याद हो जाएगी। तो सबसे प्रमुख जो है वुडवर्थ की है। वुडवर्थ के अनुसार था कि सीखना विकास की प्रक्रिया है। वुडवर्थ ने कहा था सीखना विकास की प्रक्रिया है। नेक्स्ट है स्किनर के अनुसार अधिगम व्यवहार में उत्तरोत्तर अनुकूलन की प्रक्रिया है। देखिए जो जितने भी लोगों ने, जितने मनोवैज्ञानिकों ने अपनी परिभाषाएं दी हैं उसमें व्यवहार शब्द जरूर आएगा। अधिगम यानी कि जो व्यवहार के कारण व्यवहार में आया परिवर्तन अधिगम है, जेपी गिलफोर्ड ने कहा था। तो जितने भी मनोवैज्ञानिक थे उनमें उनके कहने का मतलब यही था कि जो सीखने की प्रोसेस है ये व्यवहार में परिवर्तन लाती है। तो नेक्स्ट है जेपी गिलफोर्ड के अनुसार व्यवहार के कारण व्यवहार में आया परिवर्तन ही अधिगम है।
नेक्स्ट है क्रो एंड क्रो के अनुसार आदतों, ज्ञान एवं अभिवृत्तियों का अर्जन ही अधिगम है। ये जो चारों परिभाषाएं हमने आपको बताई हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में, TET के एग्जाम में पूछी जाती हैं, तो इनको आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। वुडवर्थ के अनुसार, स्किनर के अनुसार, जीपी गिलफोर्ड के अनुसार और क्रो एंड क्रो के अनुसार आदतों, ज्ञान एवं अभिवृत्तियों का अर्जन ही अधिगम है, एक क्रो एंड क्रो ने कहा था। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे काल्विन के अनुसार पहले से निर्मित व्यवहार में अनुभवों द्वारा हुए परिवर्तन को अधिगम कहते हैं। नेक्स्ट है एम एस चौहान, प्राणी व्यवहार में परिवर्तन लाना ही अधिगम है, यानी कि प्राणियों के व्यवहार में जो परिवर्तन आता है उसे अधिगम कहते हैं। नेक्स्ट एडविन ए गुथरी के अनुसार इन्होंने कहा था कि अधिगम किसी परिस्थिति में भिन्न ढंग से कार्य करने की क्षमता है, यानी कि जो आपकी परिस्थिति होगी अगर वो चेंज होती है तो आपके जो कार्य करने का ढंग है वो भी चेंज हो जाता है, जो कि परिस्थिति के अनुसार पूर्व अनुभव के कारण आती है। यानी कि आपकी जो कंडीशन होगी उसी आधार पे आपका जो सीखने की गति होती है वो प्रभावित होती है। तो ये जो कुछ प्रमुख परिभाषाएं थी जो एग्जाम में हर साल पूछी जाती हैं, तो इनको आप लोग जो है अच्छे से याद कर लीजिएगा, और हो सके तो आप लोग जो है इसको दो तीन बार देखेंगे तो अच्छे से याद हो जाएगा। तो हम लोग देखते हैं कि जो ऊपर की परिभाषाएं दी हैं उनका अर्थ क्या निकलता है। तो इनसे अर्थ निकलता है कि सीखने के कारण व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन आता है, यानी कि व्यक्ति कुछ भी सीखता है तो उसके जो व्यवहार बिहेवियर होता है उसमें चेंजिंग आती है, और व्यवहार में यह परिवर्तन बाह्य एवं आंतरिक दोनों हो सकता है। अतः सीखना एक प्रक्रिया है जिसमें अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में अस्थायी या अस्थायी परिवर्तन दिखाई देता है। यानी कि जो अधिगम होता है टोटल एक प्रोसेस है जिसमें अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा, या तो आप अनुभव से सीखेंगे या तो आपको प्रशिक्षण दिया जाएगा तब आप सीखेंगे, द्वारा व्यवहार में अस्थायी या अस्थायी परिवर्तन दिखाई देता है। तो ये प्रोसेस थी जो है अधिगम का अर्थ, अधिगम की परिभाषा और अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक। तो यहाँ से दो तीन क्वेश्चन जरूर आते हैं TET के एग्जाम से। तो फ्रेंड्स आपको उम्मीद करते हैं ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।